तेजी से बदलते इस दौर में भी आपको कई लोग ऐसे मिल चौएंगे जिनके शोक देख आप भी हरान होंगे क्योंकि आज लोगों को महंगी गाड़ियों में घूमने का शौक है लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें राजा महराजाओं की तरह रहने का शौक होता है आज हम आपको ऐसे ही व्यक्ति से रूबरू कराने जो आ रहे हैं जिन्हें घोड़ी पालने की काफी दिल्चजबी है और इसके लिए वे लाकों रुपे भी कर्च करते हैं दरसल इंदोर से सटे चोटा बांग्रदा छेतर में रहने वाले अमन शुकला को घोड़ी पालने का मानुजुन सवार है हाली में अमन के दोरा पंजाब में लगने वाले मुस्का मेले से 14 महीने की घोड़ी को 11 लाक रुपे में खरीद कर अपने घर लाए हैं जिसका नाम नर्गेस है इनके अलावा उनके पास दो घोड़े और भी है लेकिन यह उनमें से सबसे अलग है इस घोड़ी की बड़ी बात यह है कि छोटी होने के बावजूद भी पैसर टिंच की है वहीं इसकी परवरिश में ब्रत दन 1000 रुपे खर्च होता है इसे दोनों टाइम दूद खाली चोपड़ खिलाते हैं यह बड़ी रास की घोड़ी है अमने बताया कि शाया थी मधरप्रदेश में अभी को इतनी बड़ी रास का घोड़ी या घोड़ा लेकर आया होगा चाहुदा महीने की बच्छी है तो यह काफी बड़ी भोड़ी बीखे रही है तो इसके वारे नोगों जान पर शाया है इसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे दर्शकों को इसको फिलाने में दूठ पिलाते हैं चन्ने देते हैं घारी आए चापड़े तब रोज सुवे दस लीटर फिलाते हैं शाम को दस लीटर फिलाते हैं चार आद्मी रखते रखें साबसभाई के लिए अब बहुत सोक से रखें बच्चे इसका नाम नर्गी से कितना रुपन अब इसको फिलाने का प्रदेश में इसी कितनी घुड़ी होईगी मत्के प्रदेश में तो एक बीन होगी मेरे अन्दाच से पाटी हो तो अच्छी बात है को अपने वेसा हो फालने वाला शोकिन आप इसके बारे में कुछ बताना चाहिए दर्शकों को अपने इसको फिला प्लाने में दूट पिलाते हैं चन्ने देते हैं थारी आए चापड़े तब चलता रहा है इसको रोज सुगे दस लीटर फिलाते है शाम को दस लीटर फिला चार आदमी रखके रखें साब सभई के लिए बहुत सोक से रखके रखें बच्चे यह से इसका नाम नर्गिस है जिए नाम बता है इसका नर्गिश नर्गिश इसका रोजका घर्चा किता है रोजका घर्चा यार उपर उचका आपका नाम बता है अमन शुखला तक पार तक ने